Friends, मैं Jyoti Bhati सेहत और स्वास्थ्य चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। यदि आपने मेरे सेहत और स्वास्थ्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन पर भी क्लिक करें मेरी हेल्थ और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दो, दोस्तों, दांत अगर सफ़ेद और चमकदार हो तो स्माइल भी हर किसी का मन मोह लेती है, लेकिन कई बार कुछ कारणों से दांत पीले हो जाते हैं। कई बार तो उम्र से पहले ही दांतों में दर्द, मसूड़ों में सूजन और दांतों में कीड़े या फिर और भी कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कई बार दांतों की साफ सफाई करने के बावजूद भी दांत खराब हो जाते हैं। आज मैं आपको दांतों का पीलापन दूर करने के साथ-साथ दांतों की सभी समस्याओं को दूर करने के लिए एक नेचुरल पेस्ट बताऊंगी। इस पेस्ट को बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कप पानी, हाफ कप बेकिंग सोडा, 1 चम्मच एलोवेरा जेल, 1 चम्मच ग्लिसरीन और 4 से 5 बूंदे नींबू के तेल की। एक बाउल में baking soda, aloe vera gel, glycerin और नींबू का तेल डालकर मिक्स कर लें। अब इस मिक्सचर में पानी मिलाकर पेस्ट की तरह तैयार कर लें। रोज़ाना इस नेचुरल पेस्ट से 2 मिनट अपने दांतों को साफ करें। इस पेस्ट के रेगुलर यूज़ से दांतों का पीलापन दूर होकर दांत सफ़ेद हो जाएंगे और मसूड़ों में दर्द से भी छुटकारा मिल जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ लाइक वे शेयर करें। Thanks for watching my video.